वेलकम टू सुपरकार इंडिया, सुवागत आप सभी का कार और बाइक की बिल्कुली नई दुनिया में जर्मन के इलेक्टिक मोटरसाइकल कमणी नोवस ने लास वेगस में चल रहे कंजूम और इलक्टोनी शोओ 2019 में एक नई इलेक्टिक मोटरसाइकल पेश की थी, यह बाइक क्रोस साइकल और मोपेड है इसमें स्कीनी वील्स और टैस के अलावा ना तो लाइट दी गई है और ना ही नमबर प्लेट दिया गया है इस इलेक्टिक बाइक में एक सबसे नवीन कार्बन फाइबर फ्रेम का इस्तिमाल किया गया है जो एक प्रोड़क्स ने इलेक्टिक मोटरसाइकल पर देखा जाता है इसकी किमत 49,500 डॉलर यानि करीबन 29,000 रुपे रखी गई है किमत के लावा इस बाइक में हब माउंटेड मोटर और यूनिक डिजाइन के साथ इलेक्टिक टूविलर की दुनिया में एक नया उत्पादक है इस बाइक का वजन काफी हलका यानि कुल 38.5 किलोग्राम दिया गया है सबसा खास बात है कि इसके ज्यादादर कंपोनेट कार्बन मोनोकोक फ्रेम के पीछे चिपे हुए है इस बाइक की कुल रेंज 96 किलोमीटर है और इसकी टोब स्पीट 96.5 के मपीएश दी गई है इस बाइक के फ्रेम में 14.4 KW की लीथे मायन बेटरी का यूस किया गया है जो फ्रेम के नीचे दी गई है और इससे 80 फिस्दी चार्ज होने में एक गंडे का समय लगता है इलेक्रिक मोटर को साब तोर पर पीछे के हप में किकरूद किया गया है यह मोटर 8.3 BSP की पावर के साथ 2 से एनम का टोट जनरेट करती है इस बैक के दुसरे साइकल पार्ट जेज़े सस्पेंशन सेटप भी काफी यूनिक है फ्रेंट सस्पेंशन को हेड़ सेट के नीचे काटे में एक एकर में शामिल किया गया है और इसे डेमिज हार्डनेस के लिए एडजेस्टेबल बताया गया है लेकिन कमनी ने यह नहीं बताया कि यह यूनिक सस्पेंशन कितनी यातरा के लिए योग यह है रियर सस्पेंशन एक जटके का उप्योग करता है जो एक पारम पर एक बाइक की तरह स्विंग आरम को बंद कर देता है इस बाइक में ब्रेकिंग के तोर पर दुवल हैड्रोलीक फ्लोटिंग के लिए पर डिस ब्रेक दिया गया है इसके लवाइस प्रोटोटाइब में कोई instrument cluster नहीं दिया गया है और इससे smartphone के जरीए पूरी तरह रिप्लेस कर दिया गया है कमनी के मताबिक smartphone को सिर्फ कंट्रोल और डिस्पेल इंस्ट्रूमेट के लिए ही नहीं बलकि एक digital की की तरह भी इस्तेमाल किया जाएगा तो दस्तों यह थी नोवस की electric motorcycle वीडियो चले को लाइक कर दीजे और अभी तक आपने अमारी चैनल सुपरकार इंडिया को सबस्राइब नहीं के तो प्लीज सबस्राइब के लिजे टेक केर बाई